दोस्तों नमस्कार मैं सेखर सिंग रहना आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चेनल के एस बाय फ्लॉक में काफी दिनों से मैं सुच रहा था इस अपने एक जो बाय फ्लॉक टैंक है एक में ही कल्चर कर रहा हूं मैं क्यूंकि एक यह वाला टैंक मेरा हमें इसा खा सब्सक्राइब के परपस से यूज करने के लिए मुझे इसमें मैंने दो तीन तीन राउंड चार राउंड बच्चों को जो है छोटे सीट को स्टॉक किया और उसके बाद अपने तलाबों के लिए इस वाले टैंक के लिए सीड मुझे अच्छा मिल जाता है छोटा सीड लाएंगे आप उसमें इस्टॉक कर लिए इसके बाद अपने तलाब के लिए फिर जहां पर भी स्टॉक करना हो तो आप कर सकते हैं तो इसका रिजल्ट मुझे अच्छा मिला इसलिए मैं बायप्लाक कल्चर बस एक ही टैंक म आप कर रहा हूं यह मेरा बायप्लाक कल्चर है और इसमें पंगासीज का कल्चर मैं कर रहा हूं जो पिछला कल्चर मैंने किया था मांगोर वाला तो उसमें मुझे ग्रोथ की काफी दिककत आई थी ग्रोथ नहीं हूरे थि मंसलियों की मैंने सुचा कि इस वार डेंसिटी कि एकदम से बहुत ही लोग डेंसिटी करके मैं कर रहा हूं कि इसमें हाजार दस्जा लीटर का जो ट्रेंग यह मेरा इसमें मैंने हंडेट से भी कम पंगाशियस फिश स्टॉक करी है और यह इस ट्राइम दाई सब तीन सो ग्राम की फिश है जो कि यह आई थी मेरा 25 अफ्रल क यही सीड इस वाले जो तलाब है साइड में चोटा सा यही सीड इसमें भी है लेकिन तलाब की जो साइज है उसकी ग्रोथ थोड़ा सा अच्छी है इस बाइफ्लक टैंक से इसमें बाकी सब कुछ एकदम से नॉर्मल है सारा पैरामेटर टी डी एस पी एस अमोनिया एनो अच्छे से चल रहा है यह फ्लॉक की डेंसिटी आपको दिख रही होगी तो यह फ्लॉक की कंडिशन है तो अच्छे लाइट पढ़ने की जिसे उतना ठीक से आनी पा रहा है मकी वाटरा कलर और पानी बहुत ही अच्छा कलर है इसका जैसा होना चाहिए बाय फ्लॉक का फर्स्ट टाइम में मैंने मार्केट वाला प्रोबाइटिक यूज़ किया था लेकिन उसके बाद से मैं अपना थुद का प्रोबाइटिक यूज़ कर रहा हूं प्रोबाइटिक बनाना बहुत ही आ इस तरीकी से मैं बनाता हूं यह रियल कलर है इसको मैं एक टाइम में मार्निंग टाइम जो फर्स्ट टाइम फीटिंग कराई जाती है तो उस टाइम एप्सियो मिला के देता हूं बाकि दिन में दो बार बिना एक त्यों के ड्राइट इनको खिला जा रहा है तो फीटिंग जैसे तलाब में तीन टाइम हो रही है वैसे ही इस बाइफ्लाग टैंक में भी उसी तरीके से तीन टाइम फीटिंग करा जा रहा है लेकिन इसकी ग्रोथ थोड़ा स्लो है और तलाब की ग्रोथ बहुत अच्छी है जब इस नरसरी टैंक में जब 25 अपरेल को सीड ले आये थे तो 15 दिन करीब और कुछ और टाइम साइध रखे थे इसके बाद इसमें ट्रांसफर किये और और बाकी सीड उस तलाब में ट्रांसफर किया गया तो लेकिन उस तलाब में ट्रांसफर किया गया तो वहां पर बहुत ज्यादा बिमारी आ गए थी बैक्टिरियल इंट्रेक्शन मस्लियों को बहुत खतरनाक तरीके से जैसा कि आप देख रहे हैं साइड में इस तरीके से ऐसे मसलियां करके मर रही थी लेकिन इस बाया फ्ल किया मैंने वह भी हुआ था इस वज़े से क्योंकि बहुत नया पानी था और नई नई फर्स टाइम की बारिस होई थी तो उस टाइम में फंगल आ जाता है और वेक्टिर इंफ्रेक्शन बहुत तेजी से आता है तो कम से कम 15-15-18 दिन उन लोग ने फीडिंग नहीं की थी विर्व मिशलियां जो उसमें तलाममे लेकिन इस टैंग की मशलियां से सट लह से पुद्धिंग कर रही है लेकिन तब भी इनका स्लोब जो हैं तलाब के मुकाबले और दोनों ही 23 Food लायन की मसलिया थी तो देखते हैं आगे आगे जैसा हो सकता है हमको लग रहा है तलाब की हर्वेस्टिंग अक्टूबर या नॉम्बर स्टार्टिंग तक हो जाने चाहिए और इसकी क्या साइज रहती है और तलाब की क्या साइज रहती है हमारे जो तलाब है उसकी साइज क्या रहती है वो सब दिखाएंगे आपको जूड के लिए दोस्तों बाबाई एंड टेक केर